सभी को नमस्कार। कल के वीडियो में हमने अज्ञेय का परिचय एवं संस्मरण का अर्थ, उसकी परिभाषा और उसकी विशेषताओं के बारे में पढ़ा था। आज के वीडियो में हम अज्ञेय के संस्मरण बसंत के अग्रदूत निराला की विषय वस्तु के बारे में पढ़ेंगे। बसंत का अग्रदूत शीर्षक लेख में अज्ञेय जी ने स्पष्ट कर दिया है कि जब भी वे निराला को याद करते हैं, तब शांति प्रिय द्विवेदी की याद आ जाती है। सामान्यतः शांति प्रिय द्विवेदी का नाम पंत जी के साथ जोड़ा जाता है, किंतु अज्ञेय जी ने निराला के संदर्भ में भी उनका नाम लिया है। यह नाम लेने का एक कारण यह भी है कि जब अज्ञेय निराला से पहली बार मिलने गए, तब उन्होंने बाहर ही एक सिंकिया पहलवान को देखा और वे वे ही शांति प्रिय द्विवेदी थे। शांति प्रिय ने उन्हें टोका कि उन्होंने निराला के विषय में विरोधी भावना से युक्त क्यों लिखा है। अज्ञेय जी ने मात्र इतना कहा कि यदि आपने लेख पढ़ा है तो उसे पुनः पढ़िए। तात्पर्य यह था कि द्विवेदी जी ने वह लेख पढ़ा ही नहीं था, केवल सुनी सुनाई बातों के आधार पर वे टिप्पणी कर रहे थे। इस आलोच्य निबंध के प्रारंभ में ये संदर्भ देने का एक प्रयोजन है जो आगे चलकर स्पष्ट होता है। यहाँ तो केवल इतना लिखना ही पर्याप्त है कि अज्ञेय जी निराला का सम्मान करते थे, उनसे प्राय समय समय पर मिलते रहते थे और कुछ न कुछ जानने की जिज्ञासा लेकर ही उनके पास जाते थे। इस संस्मरणात्मक लेख में अज्ञेय जी ने निराला जी के स्वभाव, उनकी पारखी दृष्टि, नए से नए को जानने की ललक और गहरी समझ आदि को बड़ी खूबी के साथ व्यक्त किया है। बसंत का अग्रदूत शीर्षक संस्मरणात्मक लेख में अज्ञेय जी ने निराला के व्यक्तित्व, उनके स्वभाव, उनकी रचनाओं की विशेषताओं पर अपने ढंग से प्रकाश डाला है। अज्ञेय जी ने उन्हें बसंत का अग्रदूत कहकर गहरा संकेत दिया है। वे ये कहना चाहते हैं कि बसंत पंचमी के दिन जन्मे निराला की दृष्टि में बसंत का विशेष महत्व था। वे अपने सर्जन में बसंत को कभी भूले ही नहीं। धीरे धीरे उनका परवर्ती सर्जन बसंत से हटकर पतझड़ की ओर चला गया और उनके काव्य में अवसाद, हताशा और निराशा के स्वर व्यक्त होने लगे। ध्यान देने की बात यह है कि ये स्वर भी निराला की साहसिकता, जिजीविषा और आत्मविश्वास से युक्त भावनाओं को ही व्यक्त करते हैं। इस लेख में निराला जी की विशेषताओं के बारे में हम पढ़ेंगे।
पहली विशेषता है पारखी दृष्टि। निराला के पास पारखी दृष्टि थी। वे हर आगंतुक को बड़े ध्यान से देखते थे और उसके विषय में अपनी राय बना लेते थे। इस प्रकार की राय बनाने में निराला किसी पूर्वाग्रह से ग्रसित नहीं होते थे, अपितु अपने द्वारा जाँच पड़ताल किए जाने पर ही अपना निष्कर्ष निकालते थे। इसका एक उदाहरण इस संस्मरण में दिया गया है। अज्ञेय जी जब पहली बार निराला से मिलने जाते हैं, तब वे वे उन्हें प्रणाम करते हैं और निराला उन्हें बैठने के लिए कहते हैं। ऐसा कहते कहते ही वे अज्ञेय को सिर से पैर तक देख लेते हैं और जब वे बैठने को होते हैं तो तुरंत कहते हैं, जरा सीधे खड़े हो जाओ। अज्ञेय को आश्चर्य तो होता है, पर वे सीधे खड़े हो जाते हैं। निराला भी अपने स्थान से उठकर अज्ञेय के सामने आकर खड़े हो जाते हैं। एक बार फिर निराला अज्ञेय को सिर से पैर तक देखते हैं, मानो तोल रहे हों, और फिर कुछ ही क्षणों बाद कहते हैं, ठीक है। फिर बैठते हुए अज्ञेय को भी बैठने के लिए कहते हैं और जब वे बैठ जाते हैं तब मानो स्वागत स्वर में निराला कहते हैं, डोल तो रामविलास जैसा ही है। ये निराला का स्वभाव था कि वह हर आने वाले से उसके व्यक्तित्व की नाप तोल करते थे। संकेत यह जाता है कि निराला को ढीले ढाले लूटे पीटे से लोग पसंद नहीं थे। इसके पीछे उनकी ये धारणा रही होगी कि स्वस्थ शरीर में ही स्वस्थ मस्तिष्क का निवास होता है। उनकी निराल अगली विशेषता है विक्षिप्त स्थिति और निराला। सामान्यतः ये प्रचलित रहा कि निराला विक्षिप्तता की स्थिति में पहुँच गए थे। अज्ञेय जी ने भी ये इसे स्वीकार किया है कि निराला कुछ कुछ विक्षिप्त हो गए थे, किंतु ये भी कहा है कि उनकी विक्षिप्त स्थिति को को लोग उनका पागलपन समझते थे, मूर्खता समझते थे, किंतु अज्ञेय जी उसके सहज भाव से लेते थे। इसका कारण ये था कि अज्ञेय मानते थे कि जीनियस का पागलपन था, इसलिए वह विक्षिप्त स्थिति से थोड़ी देर बाद ही सहज स्थिति में आ जाते थे। कुछ व्यक्तियों के नाम से निराला को चिढ़ थी, अतः उनके नाम यदि न लिए जाएँ तो निराला सामान्य बने रहते थे। ऐसा नहीं था कि जिन व्यक्तियों के नाम से निराला को चिढ़ थी वे प्रतिभाशाली नहीं थे, बल्कि मूल कारण ये था कि निराला को बिना समझे ही ये लोग उनके प्रति विपरीत प्रतिक्रिया अथवा टिप्पणियाँ करते रहते थे। विक्षिप्तता का एक उदाहरण इस संस्मरण में और आया है कि एक बार अज्ञेय और शिवमंगल सिंह सुमन निराला से मिलने जाते हैं। सुमन जी कुछ हल्की फुल्की बातें करते थे और हर थोड़ी देर बाद कोई न कोई प्रश्न निराला से पूछ बैठते थे।
निराला अनर्गल से प्रश्नों को सुनकर दुखी तो होते ही थे, किंतु विक्षिप्तता की मनस्थिति में ये भी कह देते थे कि निराला कौन निराला, निराला इज़ डेड. वास्तव में निराला को पहचानने वाले लोगों की कमी थी, इसलिए उन्हें कोरा पागल कहने की बातें भी होती रहती थी। ये सत्य है कि निराला जीनियस थे और अपनी और अपनी समकालीनों की कविता को समझने की उनके पास गहरी और सूक्ष्म दृष्टि थी। अगली विशेषता है परिवर्तन की पहचान। निराला की विशेषता ये थी कि वे हिंदी काव्य में होते जा रहे परिवर्तन को भी भली भांति पहचानते थे। उस समय के हिंदी के बड़े बड़े आचार्य भी इस परिवर्तन को नहीं पहचान पा रहे थे, तब निराला ने उन्हें पहचान लिया था। अज्ञेय ने उन दिनों लिखना ही प्रारंभ किया था और निराला की दृष्टि में उनका लिखा हुआ अच्छा होता था। निराला ने अज्ञेय से कहा भी है कि तुम जो कुछ लिख रहे हो वह मैंने सब पढ़ रहा है। निराला इस बात को समझ गए थे कि आज की नई पीढ़ी के साहित्यकार किस बात पर जोर देना चाहते हैं और किस बात की उपेक्षा करना चाहते हैं। निराला का यह कथन उनकी इस खूबी को व्यक्त करता है कि वे परिवर्तित स्थितियों की पहचान रखते थे। निराला ने कहा, थोड़ी देर रुककर हम दोनों को चुपचाप सुनते पाकर उन्होंने बात जारी रखी। स्वर की बात तो हम भी सोचते थे, लेकिन असल में हमारे सामने संगीत का स्वर रहता था और तुम्हारे सामने बोलचाल की भाषा का स्वर रहता था। निराला का यह कथन उनकी उस दृष्टि को सामने ले आता है जो बदलते हुए मानदंडों की पहचान रखता था या कम से कम उन्हें समझता था। अगली उनकी विशेषता है सादगी और अतिथि सत्कार। निराला के व्यक्तित्व और स्वभाव की विशेषता किसी से छिपी नहीं है। अज्ञेय ने भी इस संस्मरणात्मक लेख में उनकी सादगी की चर्चा की है और साथ ही साथ उनके अतिथि सत्कार की भी। निराला सादगीपूर्ण जीवन बिताते थे, घर में अपना खाना स्वयं बनाते थे और प्राय कोफिन अर्थात लंगोटी धारण किए रहते थे। अज अज्ञेय जब शिवमंगल सिंह सुमन के साथ उनसे मिलने जाते हैं तो तब निराला रसोई में कुछ काम कर रहे थे। सूचना मिलने पर कि कोई आए हैं, वह कोपिन धारण किए हुए आ गए। ऐसा नहीं था कि निराला में शिष्टता का भाव नहीं था या शालीनता की उनमें कमी थी, पर यह तो उनका सादगीपूर्ण स्वभाव था। निराला जी की अगली विशेषता है कि वो धुन के पक्के और अड़िग थे। निराला के व्यक्तित्व और स्वभाव की एक उल्लेखनीय विशेषता और है, आलोच्य लेख में संकेतित की गई है। ये विशेषता है उनका अड़िग होना और धुन का पक्का होना। एक बार मेरठ में हिंदी साहित्य परिषद का समारोह हुआ।
इस समारोह में निराला को भी आमंत्रित किया गया। अज्ञेय जी भी उसमें सम्मिलित थे और होमवती जी ने निराला के ठहरने की व्यवस्था की थी। किंतु होमवती की चिंता यह थी कि निराला शाम के भोजन से पूर्व शराब अवश्य पीते थे। उसकी व्यवस्था कैसे की जाती थी, अज्ञेय जी ने उन्हें समझा बुझाकर शांत कर दिया था और कह दिया था कि आप चिंता न करें, हम सब संभाल लेंगे। निराला ने अपने नियमानुसार, अपने अड़िग स्वभाव के अनुसार शराब का सेवन किया और होमवती जी के यहाँ पहुँच गई। आगे आदि लोग उन्हें बातों में बहलाना चाहते थे, किंतु वे वहाँ कुछ भी नहीं बोले, हाँ हूँ करते रहे और पूरी तरह संयत और शालीन बने रहे। अपने अड़िग स्वभाववश और अपने को संयत बनाए रखने के लिए उन्होंने सुमन जी को अपने पास बुलाया और उनकी कलाई पकड़कर बाहर घूमने के लिए कहा। ये प्रसंग निराला जी के अड़िग धुन के पक्के स्वभाव को व्यक्त करता है, करता ही है। साथ ही ही ये भी व्यक्त कर देता है कि वे अपने शौक अवश्य पूरे करते थे, किंतु उनका पूरा करने में वे दूसरों को कोई कष्ट देना नहीं चाहते थे। यही कारण है कि निराला उस दिन पूरे संयत बने रहे, शालीन बने रहे और कोई ये जान नहीं पाया कि निराला घूमने क्यों गए हैं। उनकी अगली विशेषता है मनमौजी स्वभाव। निराला का स्वभाव मनमौजी था, वे अक्खड़ और फक्कड़ दोनों ही थे। अगली विशेषता है अवसाद और निराशा। अज्ञेय जी ने आलोच्य संस्मरण के अंत में निराला के अवसाद और निराशा की चर्चा भी की है। उन्होंने स्पष्ट किया है कि इलाहाबाद में रहते हुए धीरे धीरे निराला के मन पर अवसाद और निराशा के भाव छाते गए। वे स्वर अपने परिचितों के बीच रहकर भी उन्हें घेरे रहते थे। उनके परवर्ती काव्य में इस प्रकार के स्वरों को भली भांति देखा जा सकता है। देखा जा सकता है जैसे मैं अकेला देखता हूँ आ रही है मेरे दिवस की संध्या वेला, जानता हूँ नदी झरने जो मुझे थे पार करने, कर चुका हूँ हंस रहा है यह देख कोई नहीं भेला, अथवा सने निर्जर बह गया रेत जो तन रह गया। इस तरह के कहने का अभिप्राय यह है कि निराला के मन में बाद में जो अवसाद का भाव जन्मा वह उनकी रचनाओं का स्थायी भाव बन गया। अब है उनकी अगली विशेषता है तुलसीदास की श्रेष्ठता के कारण। निराला ने तुलसीदास लिखकर हिंदी जगत को एक अनमोल भेंट दी है।
अधिकांश पाठकों और समीक्षकों ने निराला की राम की शक्ति पूजा, बादल राग, जागो फिर एक बार और जूही की कली जैसी कविताओं की मुक्त कंठ से प्रशंसा की है। अज्ञेय जी ने इन रचनाओं को श्रेष्ठ तो माना ही है, किंतु उन्होंने मुक्त कंठ से ये भी घोषित किया है कि उनका तुलसीदास सर्वश्रेष्ठ है। अज्ञेय जी निराला के तुलसीदास को सर्वश्रेष्ठ क्यों मानते हैं, इसके उन्होंने तीन कारण बतलाए हैं। पहला कारण ये बतलाया है कि तुलसीदास को पढ़ते समय एक नया संसार पाठक की आँखों के सामने क्रमशः खुलता चला जाता है। संकेत यह है कि भारत की संस्कृति का ह्रास, मुगल शासन की बढ़ती हुई विलासिता, दीनहीनों की दुर्बल स्थिति और ऐसे वातावरणों में काव्य नायक तुलसीदास का मोहभंग और ज्ञान रश्मियों के लिए साधनारत हो जाना एक बहुत बड़ा कारण है। इससे एक नया संसार पाठक के सामने खुलने लगता है। दूसरा कारण ये बतलाया गया है कि तुलसीदास काव्य को पढ़ते समय एक ऐतिहासिक अनुक्रम में सब कुछ घटित होता हुआ दिखाई देता है। निराला ने तुलसीदास में जिन ऐतिहासिक घटनाओं का नियोजन किया है, वह नियोजन उस समय के संसार का एक स्थिर चित्र नहीं है, बल्कि जीवंत चित्र है। तीसरा कारण यह बतलाया गया है कि तुलसीदास काव्य के माध्यम से निराला की सांस्कृतिक चेतना सर्जनात्मक रूप से में अवतरित हुई है। कहने का अभिप्राय यह है कि ऐतिहासिक घटनाओं के क्रमिक नियोजन, तत्कालीन परिवेश के जीवन चित्र और सांस्कृतिक चेतना की सम्यक और सफल अभिव्यक्ति के कारण ही तुलसीदास अज्ञेय जी की दृष्टि में उनका सर्वश्रेष्ठ काव्य है। अब हम निष्कर्ष के रूप में कह सकते हैं कि अज्ञेय जी ने बसंत का अग्रदूत शीर्षक संस्मरणात्मक लेख में निराला जी के स्वभाव, उनके व्यक्तित्व और उनके कृतित्व में समय समय पर आए परिवर्तन की ओर संकेत करते हुए उनकी विशिष्टताओं को पूरी मार्मिकता के साथ रेखांकित किया है। संपूर्ण संस्मरणात्मक लेख न केवल निराला के व्यक्तित्व और स्वभाव को अभिव्यक्ति देने वाला है, अपितु उनके काव्य की स्थितियों, निराला के काव्य विषय ज्ञान और उनकी सूक्ष्म पकड़ को भी सामने ले आता है।